पूरी कहानी तापसी पन्नु पर अधारित है इसके साथ इस फिल्म में अक्षय कुमार भी तापसी पन्नु का साथ देते हुए दिखाई देंगे आपको बता दे कि ये फिल्म नीरज पांडे के डिरेक्शन में बनी है और इसके निरदेशन का जिम्मा शिवम नायर को दिया गया है फिल्म नाम शमाना इसी महीन 31 मार्च को रिलीज होकर लोगों के वीच एक्षन और मनुरंजन लेकर आ रहे है देखते हैं तापसी पन्नु के इस फिल्म में एक्षन लोगों को कितनी पसंद आती है बॉल्यूर से जुड़ी और खब्रो के ले सब्सक्राइब करें टॉप न्यूज जस्ट फोर यू टॉप न्यूज से पहक रिपोर्ट